Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे karela. करेले का नाम सुनते ही सबको ये लगता है कि सब्ज़ी कड़वी बनी होगी, लेकिन ऐसा नहीं है। जब आप थोड़े से टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करेंगे ना तो आप बहुत ही शानदार सब्ज़ी बना लेंगे। आज हम जो सब्ज़ी बना रहे हैं ये बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनती है और आपके घर में जो लोग karela नहीं खाते ना, जिन्हें ये लगता है कि कड़वा लगेगा, आप ये सब्ज़ी उन्हें बनाकर खिलाना, वो इसके फ़ैन हो जाने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। Karele ki sabji बनाने के लिए मैंने हाफ के जी कच्चा karela लिया है। आप ध्यान दें, कच्चा है ये, बीज होते हैं ना कुछ karela में, तो वो वाला karela नहीं चाहिए जिसमें बीज बिल्कुल पतले हों या बीज ना हो, इस टाइप का karela ले लें आप। तो आधा किलो है ये। इसके बाद मैंने इसको वॉश किया और ऐसे ना स्लाइसेस में कट कर लिया है। तो सारे स्लाइसेस ना सेम साइज़ के कट करें, फिर किसी बर्तन में डालें और ऊपर से 2 टीस्पून नमक डाल दें इसमें और नमक डालकर ना अच्छे से मिक्स कर दें। इससे ये होगा कि करेले का जो कड़वापन है ना वो सारा निकल जाएगा। तो मिक्स करके ना 8 से 9 मिनट के लिए साइड में रख दें इसे। तो 8 से 9 मिनट हो गए हैं, चलिए चेक करते हैं। देखो अभी जब हमने इसमें नमक डाला था ना, नमक डाल के अच्छे से मिक्स करके हमने इसे रखा था और देखो यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी, तो ऑलमोस्ट 2 टेबल स्पून पानी है ये, ये बिल्कुल कड़वा पानी है जो कि करेले का निकल गया है नमक डालने की वजह से। तो पहले तो वो पानी फेंकना है, उसके बाद इसको अच्छे से वॉश करना है। ऑलमोस्ट 2 से 3 बार इसे अच्छे से धो लेना, 2 से 3 बार अच्छे से धोकर ये पानी फेंकते रहना। जैसे एक बार वॉश किया फिर फेंक देना, फिर दोबारा वॉश किया फिर फेंक देना। तो ये 3 बार प्रोसेस फॉलो करना है। फिर वापस इसमें पानी डालना है और 2 टीस्पून के करीब नमक फिर से डाल दें इसमें और अच्छे से मिक्स कर दें। और मिक्स करके अभी इसको 15 मिनट के लिए ढक के रख दें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, 15 मिनट हो गए हैं। अब इस पानी को फेंक देंगे, सारा कड़वापन निकल चुका होगा अभी इसका। करेले में अभी हल्का सा ही कड़वापन होगा, वो भी हम अभी आगे निकाल देंगे। तो यहाँ पर कच्चा आम लिया है मैंने, स्लाइसेस में कटा हुआ प्याज लिया है। तो रेशो आपको कैसे लेना है मैं आपको बता देती हूँ। जितना karela है ना उतनी ही प्याज लेना, तभी ये सब्ज़ी बहुत बढ़िया बनती है। उसके बाद देखिए panchforan है मेरे हाथ में। panchforan में कौन से मसाले होते हैं मैं वो मैं आपको लिख के बता दूँगी। और ये देखिए 3 बड़े चम्मच मैंने सरसों का तेल डाला है। आप जब भी karele ki sabji बनाएं सरसों के तेल में ही बनाना, बहुत बढ़िया बनती है। तेल को बहुत अच्छे से गर्म करने के बाद इसमें panchforan डाल दें और 2 टीस्पून इसमें डालना आप सौंफ। सौंफ से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है करेलों का। और उसके बाद फिर करेले डाल देना और फ्लेम ना मीडियम रखना और 4 से 5 मिनट तक अच्छे से भून लेना इसे। बहुत ही अच्छे से भूनना है आपको 4 से 5 मिनट तक। और 4 से 5 मिनट के बाद ना इसका कलर चेंज हो चुका होगा। देखिए लग रहा है ना अभी जैसे कलर चेंज हो गया है। तो बस ऐसे इसको लगातार चलाते हुए भून लेना। आप थोड़ा छोड़ सकते हैं और फिर वापस से स्टर कर दें इस तरीके से। तो अभी देखिए कलर इसका काफ़ी चेंज हो गया है। तो ऑलमोस्ट ना यहाँ पे karela 75% कुक हो जाता है इस तरीके से पकाने पर। फिर इसमें हम जो प्याज हमने लिया है ना वो डाल देंगे। तो जैसे कि मैंने कहा जितना karela है या तो आप उतनी प्याज ले लें या फिर आपकी जितनी इच्छा है आप उस हिसाब से इसमें प्याज डाल सकते हैं। और प्याज को ना ऐसे स्लाइसेस में कट करके ही डालना, सब्जी का स्वाद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है ऐसे। और अच्छे से भून लेना प्याज को डाल के भी 1 मिनट के लिए।
तो यहाँ पर मैंने प्याज डालने के बाद एक मिनट के लिए भून लिया है। अभी हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। तो टू टीस्पून मैंने इसमें डाला सबसे इम्पोर्टेंट मसाला dry mango powder यानी आमचूर पाउडर। हाफ़ टी स्पून इसमें हल्दी पाउडर डाला है मैंने। टू टीस्पून धनिया पाउडर। मसाले की क्वांटिटी बिल्कुल ऐसे ही रखना। और वन टीस्पून जीरा पाउडर और वन टीस्पून इसमें लाल मिर्ची का पाउडर डाला है। आपने ध्यान दिया होगा कि हमने इसमें हरी मिर्ची नहीं डाली है और अभी हम इसमें नमक डाल रहे हैं तो नमक आप ना थोड़ा देख कर ही डालना क्योंकि आमचूर पाउडर भी है, प्लस हमने इसे पहले नमक में वॉश भी किया था, नमक में सोख भी किया था, इसलिए इसमें नमक थोड़ा कम ही रखना। उसके बाद काली मिर्ची का पाउडर डाला है आधा चम्मच। तो बस इतने ही मसाले डालना और इस सब्ज़ी में आप जिंजर गार्लिक के पेस्ट का इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि क्या होता है ना कि ये सब्ज़ी ना बनाने के बाद कई दिन तक आप इसे खा सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। लेकिन अगर आप इसमें जिंजर गार्लिक डाल देंगे ना तो ये सब्ज़ी ख़राब होने के चांसेस रहते हैं, इसीलिए इसमें हरी मिर्ची भी नहीं डाला जाता। तो मैंने हरी मिर्ची भी नहीं डाली। अगर आप कम क्वांटिटी में बना रहे हैं लाइक एक दिन के लिए, तो आप ना इसमें हरी मिर्ची, जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड कर सकते हैं। लेकिन मैं ये सब्ज़ी चार पाँच दिन के लिए बना रही हूँ, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती। आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। सूखे मसाले ऐड करने के बाद सब्ज़ी को ढक्कन लगाकर दो से तीन मिनट पका ले लो टू मीडियम फ्लेम पर और इस प्रकार से चला दें। ये देखिए सब्ज़ी ना तो जली है ना चिपकी है और पानी हमने बिल्कुल भी नहीं डाला है। तो इस सब्ज़ी में पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है आपको। तो सब्ज़ी को दो से तीन मिनट पकाने के बाद अभी हम इसमें डालेंगे कद्दूकस किया हुआ कच्चा आम। तो गर्मियों में ही Karele ki sabji बढ़िया लगती है और गर्मियों में ना कच्चा आम भी अच्छी क्वांटिटी में आता है। तो जब भी आप Karele ki sabji बनाएं तो कच्चा आम ज़रूर डालें। इनकेस आपको कच्चे आम का फ्लेवर पसंद नहीं है तो आमचूर पाउडर जो हमने शुरू में टू टीस्पून डाला था ना, उसकी क्वांटिटी थ्री टीस्पून कर देना अगर आपको कच्चे आम का फ्लेवर पसंद नहीं है तो। लेकिन फ्रेंड्स कच्चा आम डालने से ही Karele ki sabji बहुत शानदार बनती है, बहुत टेस्टी बनती है और बहुत ही बढ़िया इसका रिजल्ट आता है। एक परसेंट भी आपका karela कड़वा नहीं बनेगा इस तरीके से बनाने से। और देखिए कितनी बढ़िया सब्जी लग रही है। तो बस बिल्कुल इसी तरीके से आपको सब्ज़ी बनानी है। कच्चा आम डालने के बाद सब्जी को दो से तीन मिनट ही कुक करना है। तो ये देखिए दो से तीन मिनट हो गए हैं, सब्जी को अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपके घर में आमचूर पाउडर नहीं है और कच्चा आम भी नहीं है और चाट मसाला है तो आप इस सब्जी में चाट मसाला डाल सकते हैं। और ये देखो बिल्कुल भी नहीं चिपकी सब्जी मैं आपको दिखा रही हूँ। तो पानी की एक बूंद ना डालें इसमें। और कुछ लोग ना इसे बनाते हुए, इस सब्जी को बनाते हुए चीनी का इस्तेमाल करते हैं। तो फ्रेंड्स चीनी की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं आएगी आपको अगर आप सेम प्रोसेस फॉलो करके Karele ki sabji बनाएंगे तो ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। कच्चा आम डालने के बाद सब्जी को दो से तीन मिनट ही पकाएं। उसके बाद गैस बंद करके इसे इस तरीके से सर्व करें। देखिए फ्रेंड्स आप इस सब्जी को ना दाल चावल के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं, लेकिन आप इसे पूरी पराठे के साथ खा के देखना कितनी बढ़िया लगती है। तो अगर आपको आज की वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो इसे लाइक comment शेयर ज़रूर करना और मुझे मेरे फेसबुक पेज पे भी फॉलो कर लेना जो कि Neha Veg Delights के नाम से है। Thank you for watching.